नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में दोस्तों बीते कुछ सालों में ब्रेट बटर के ब्रेकफ़स्ट को स्प्राउट्स ने कड़ी टकर दी है ज्यादतर लोगों ने ब्रेट बटर और परांठे वाले नाश्टे को छोड़ कर स्प्राउट्स खाना शुरू कर दिया है आम तोर पर ये तो हम सभी जानते हैं कि अंकुरित अनाज खाना फायदे मन्द है ऐसे में अंकुरित अनाज का सेवन करना एक बहुत अच्छा विकल्प है आप चाहें तो हर रोज के अनाज का प्रकार बदल सकते हैं इससे आपको वराइटी भी मिलती रहेगी और आप बोर भी नहीं होंगे आम तोर पर मूं की डाल और चने को ही अंकुरित करके खाते हैं लेकिन आप चाहें तो किसी दिन सोया बीन को भी भीगो कर खा सकते हैं ये सभी अनाज, प्रोटीन और दूसरे पोशक तत्वों से भरपूर होते हैं ऐसे में सुभा के वक्त नाष्टे में इसे लेना बहुत ही फायदिमंद है अंकुरित अनाज पाचन तंत्र को मजबूत और सक्रिय करने में मददगार होता है इसमें फाइबर की बहुत अधिक मात्रा होती है जो पाचन क्रिया को सही बनाए रखती है अंकुरे तनाज में कई तरह के पोशक तत्व पाए जाते हैं ये अंटियोक्सिडेंट और विटमिन A, B, C और E से भरपूर होता है अंटियोक्सिडेंट की वजह से रोग प्रतिरोधक्षमता बहतर होती है वहीं इसमें मौझूद लवन भी शरीर की दूसरे आवशक्ताओं को पूरा करते हैं इसमें फॉस्फोरस, आइरन, कैल्शियम, जिंक और मैंगनीज जैसे प्रमुक लवन पाए जाते हैं अंकोरे तनाज में कई प्रकार के प्रोटीन पाए जाते हैं जिसकी वजह से शरीर को ताकत मिलती है और मास पेशिया मजबूत बनती हैं अंकोरे तनाज में बहुत कम मात्रा में कैलरी होती है ऐसे में जो लोग नहीं चाहते कि उनका वजन बढ़ें वो अंकोरे तनाज को अपनी डाइट का हिस्सा बना सकते हैं तो दोस्तों अगर आप भी एक स्वस्थ जीवन जीना चाहते हैं और खुद को फिट रखना चाहते हैं तो आज से ही अपने नाश्ते में अंकोरे तनाज खाना शिरू कर दीजिए अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें